वेल्कम टु माई चैनल आज का हमारा वीडियो है कि घर पर ही आप टोनर कैसे बनाएं ताउचा में गर्मी के चलते हैं अकसर थकावट हो जाती है अभी गर्मी का टाइम चल रहा है तो हमारी स्किन है वो मुर्जाई सी रह हो जाती है स्किन पसीने के कारण गर्मी के कारण है वो बिल्कुल थका थका लगता है अमारा चैरा इस कारण चैरा मुर्जाया वासा लगता है थकावट के कारण ताउचा को आप साफ और खिला हुआ रखने के लिए घरेलू टोनर है वो आपके काम आ सकते हैं बहुत काम आते हैं गरेल तो चले स्टाट करते है आपको बताते हैं तो पंड तोनर कर सकते हैं तो खाल को ग्हुत स्टॉन तो रिते अप्ति ़ल भी पत्तिर दन कर था चली होगैं तो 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 पत्ति परसा की ढहें है आपके लिए बहुत जादा फाइदे मन्द होगा थोख लोग पूर्डा हो जाए लें वह तुल्शी नेलीजिए उनको पानी में बने श हो जाए य। प्रेबोटल भी बोटल कोई ले लिजिए उसमें डाल लीजिए उसको भरके रखलीजिए आप दिन में दो तिन बार आप इसका यूज कर सकते हैं आप ओफिस जाती है तो साथ में इसको लेके बजाचकती है चोटी बोटल में डालके आप जब भी आपको थकावत मैसूस हो नेक्स्ट है कि पोदिना भी आप यूज कर सकते हैं तो पोदिनी की पत्तियों को भी आप वैसे ही पानी में अच्छी तरह से उबाल लीजिए फिर पानी थोड़ा ठंडा हो जाए तो फ्रीज में रख दीजिए और जब वह नॉर्मल हो जाए शामन्य हो जाए तो आप इसे बोटल में वैसे भरके रख सकते हैं तो उसे आप रूई की मदद से भी चहरे पर लागा सकते हैं या फिर इस प्रे बोटल से भी यूज में ले सकते हैं तो यह टोनर भी आपकी जो स्किन सूखी स्किन होती है सूस्क तवचा होती है उनके लिए बहुत ज़्यादा पानी को ठंडा कर लीजिए और बोटल में भर लीजिए इस आप प्राकर्तिक टोनर को आप रोज चेहरे पर लगाएं इससे आपका तेली अपन है वो कम होगा रिफ्रेक्शन रहेगा आपका चेहरा बहुत ही खिला खिला रहेगा और नीम वैसे भी आपके चेहरे के लिए बहुत अच्छा रहेगा आपकी कील मुहां से नहीं होने देगा आपकी स्किन के लिए तो यह एक आयरुवेदिक हैर नीम बहुत अच्छा रहता है आपकी स्किन के लिए कफोड़ी फुनसी कुछ भी नहीं होगा आपके चेहरे पर नेक्स्ट है खीरा खीरा गर्मियों के यह अग्ट आच्छा है आपके स्किन के लिए बहुत फाइदे मंध होता है यह टोनर कीरे का रस निकाल कर इसे आप बोटल में बरकर रख लीजिए या फिर कर लीजिए और कदुकस करके आइस क्यूब जमा लीजिए आइस क्यूब जमाने के बाद इससे आप कब भी भी जब चेहरे के लिए भी फायदे मंद होता है तो इसके बहुत सारे फायदे है तो आप यूज कर सकते हैं नेक्स्ट तै आपका ग्रीन टी अपर घम बना शकते हैं, तो इसके लिए क्या करें एक कप गरम पानी में एक ग्रीन टी बैग को डुबो लीजे, जब ग्रीन टी थंडी हो जाये तो टी बैग को निकाल दीजे और इसमें एक चमच आपको सेब का सीरका है वो मिलाना है और इ तो इसके भी बहुत सारे फाइदे हैं आप ग्रिंटी टोनर भी यूज में ले सकती हैं आपकी स्किन के लिए यह बहुत ज़्यादा इसके बनाना टोनर को नेक्स्ट ए अलोवेरा तो एक कप अलोवेरा जेल में चोता ही कफ आप खीरे करस डाल कर अच्छी तरह से मिला लिए तो आप खीरे करस उसमें थोड़ा सा यूज कर लिजे नहीं तो आप अलोवेरा में है वो गुलाब जल भी यूज कर सकती है वो भी रिफ्रेक्शिंग रहता है और इस टोनर को क्या कर शकती है आप चेहरे और गर्दन पर लगाए या फिर रूई से लगा लिजे या फिर बोटल में डाल के स्प्रे कर सकती है इससे आपके चेहरे के क्या होगी गंदी साफ होगी और थोड़े बाद में आप चेहरे को दो सकती है तो आपकी चेहरे के लिए ये भी बहुत ज़्यादा फाइदिमन होता है गर्मियों के टाइम में बहुत इजी है फ्रेंड्स इनको फूलों को गरम पानी में डाल दिगर 25 फूलों को गरम पानी चाड़ का ठाल अर बोटल में भर लिझे आपका थंडा करके आप 2 श都 धर दिनमें में है वो थिन बार में इस फ्रेइट को अपने बसे प्रुई की मदद दे já करी इस चाड़ का लिए तो उस आपके लिए तो अ तो आपको आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक शेर और सब्टाइब करना ना भूले मिलती हूं में नेक्स्ट वीडियो के साथ